हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम एक्सरसाइज 4.2 के क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है हमारे पास। Find two numbers, find two numbers whose sum is is 27 and the product is is 182। ठीक है, इसे सॉल्व करना है हमें, तो ध्यान देना है कि हमें दो नंबर्स दिए हुए हैं जिनका सम हमारे पास है 27 और जिनका प्रोडक्ट है आपका 182। ठीक है, तो हमने माना लेट फर्स्ट नंबर हमारे पास, हमने माना कि फर्स्ट नंबर क्या है, x है, तो सेकंड नंबर कितना हो जाएगा हमारा, सम हमारे पास 27 है, तो एक नंबर तो x हो गया, तो दूसरा हो जाएगा हमारे पास 27 minus x। Since product of both numbers, product हमें कितना दिया है 182, यानी कहने का मतलब है कि x और 27 माइनस एक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर हमारा 182 आएगा, यानी कि x इंटू आपका 27 minus x equal to 182। X से अंदर मल्टीप्लाई करा तो x into twenty seven, twenty seven x minus x into x, x square equal to 182। Twenty seven x minus x square minus one hundred eighty two equal to zero. अब इसको थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं तो minus x square plus twenty seven x minus का one hundred eighty two equal to zero. Minus one से जब इसे मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करने पर हमें मिला x square minus twenty seven x plus one hundred eighty two equal to zero. अब हमें क्या करना है, इसको फैक्टराइज करना है। तो फैक्टराइज करने के लिए हम क्या करते हैं, 182 और एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट 1 है तो 182 इंटू वन आपका क्या हो जाएगा, 182 ही हो जाएगा। अब अगर हम 182 के फैक्टर करते हैं तो हमें कितना मिलता है, तो यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे टू, सेवन और थर्टीन हमें 182 के फैक्टर कर मिलते हैं। और अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो सेवन टू जा होता है आपका फोर्टीन और फोर्टीन में अगर हम थर्टीन प्लस करते हैं तो वो आता है आपका एक्स स्क्वायर का कॉफिशियंट यानी कि ट्वेंटी सेवन, यानी फोर्टीन प्लस थर्टीन होता है आपका ट्वेंटी सेवन। तो हम ट्वेंटी सेवन की जगह पर लिखेंगे x square minus fourteen plus thirteen x plus one hundred eighty two equal to zero. अब एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से अंदर मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया माइनस का फोर्टीन एक्स और माइनस का थर्टीन एक्स प्लस का one hundred eighty two equal to zero. X square minus fourteen x में से एक्स को कॉमन लिया तो बचा हमारे पास x minus fourteen minus thirteen x plus one hundred eighty two में से माइनस का थर्टीन हमने कॉमन लिया तो बचा हमारे पास एक्स माइनस फोर्टीन, क्योंकि थर्टीन से वन हंड्रेड एटी टू को डिवाइड करेंगे तो फोर्टीन ही आएगा, तो इक्वल टू जीरो। अब x माइनस फोर्टीन कॉमन ले लिया हमने, बचा कितना हमारे पास x minus thirteen equal to zero. ठीक है, तो ये हमारे पास फैक्टर आ गए। अब अलग अलग करके इनको जीरो रखेंगे। If x minus fourteen equal to zero which implies that x equal to fourteen and if x minus thirteen equal to zero तो यहां से हमें मिल जाएगा x equal to थर्टीन। ठीक है, तो फाइनली हमारे पास मिलता क्या है कि इफ फर्स्ट नंबर अगर हमारे पास थर्टीन होगा तो सेकंड नंबर क्या हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन माइनस थर्टीन यानी कि फोर्टीन। इफ फर्स्ट नंबर हमारे पास अगर आता है फोर्टीन तो सेकंड नंबर क्या आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन माइनस फोर्टीन यानी कि थर्टीन। तो यहां से हमें मिला ये कि वो दोनों नंबर क्या होंगे, थर्टीन और फोर्टीन होंगे। ठीक है, जिनका सम ट्वेंटी सेवन और जिनका प्रोडक्ट वन हंड्रेड एटी टू होगा।